महिला ने पूरुपती पर लगाया बेटे को अगवा कर ले जाने का आरो थाने पर नहीं हुई सुनवाई तो पीड़ता में पूलिस अधिक्षक से लगाई मदद की कोहाई शिप्पूरी जुले के वेराठ थाना छेत रंत्रगत आने वाले भदेरा गाउं की निवासी एक महिला ने मंगलवार को एसपी ओफिस में शिकायत दर्च कराते हुए पूरुपती पर बेटे को जवरन अगवा कर ले जाने का आरोप लगाया है महिला ने बताया कि उसने इसकी शिकायत वेराठ थाने में दर्च कराई लेकिन पूलिस ने उसकी कोई सुनवाई नहीं की बेटे को पूरुपती द्वारा जवरन छुटकरा ले जाने परिशान महिला ने एसपी ओफिस में आविदन दे कर बेटे को बापस दिलाने की गोहाल लगाई है जानकारी के अनुसार जोधी पतनी दीपक उमर 30 वर्ष निवासी भदेरा ने बताया कि उसकी पहली शादी बारा साल पहले मंडल पुत्र कल्लू चंदेल निवासी रेलवे स्टेशन के पास स्थाना बदरवास के साथ हुई थी जिससे मुझे एक संतान रवी है मेरा पुत्र रवी जब दो वर्ष का था तब मेरे पती और सस्राल वालों ने मुझे मार पीट कर घर से निकाल दिया जिसके बाद मैंने आठ साल पहले दीपु पुत्र सुरेश जोगी निवासी भदेरा से शादी कर ली मैं अपने बेटे रवी के साथ पिछले आठ साल से दीपु की घर में रह रही थी तबी पिछले दिनों मेरी पूरू पती मंडल चंदेल मेरे घर बदेरा आया और जबरदस्ती मेरे बेटे रवी को अगवा कर ले गया पिड़ता ने पुल्स से बेटे को बापस दिलाए जाने की गोहार लगाई है पाला वो ले कैसे गया आप तो कांगा पाटी घर पर आता रही काम करने के लिए पेर इसकी सिकायत अपने काम पे बेडाता नहीं होई और प्रदेशन वाइन प्रदी का नाम क्या है मंडल और अपके का अब कि इनके साथ के तने साल से रही आठ साल से उसने वी दूसरी अब चाहते हो पिराव मेरा तो मेरे बाट्ची को चाहते है बच्चा मिल जाए आपको इस बच्चे का नाम क्या है जावी जावी पुन सामालो चंदेव अब चाहते है अब तो